Hello everyone, welcome to my channel. I am Sunaina Sharma. आज हम Biology का part-5 स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर हम वर्गीकी सहायता साधन, यानी जब हम विभिन्न जीवों को वर्गों में बांटते हैं तब उसमें हमारी सहायता कौन करता है उसके बारे में पढ़ेंगे। और ये आज ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको इस वीडियो, इस चैप्टर के नोट्स मिलेंगे। ओके, हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है हर्बेरियम। हर्बेरियम मीन्स क्या होता है? जैसे आज मुझे कोई पौधा मिले तो उसको वनस्पति संग्रहालय में जो नमूना होगा उसको पहले क्या करेंगे, कागज पर सुखाएंगे। कागज की एक सीट होती है, उसके ऊपर सुखाया जाता है। उसके बाद परिरक्षित किया जाता है, यानी उस पौधे का लेमिनेशन किया जाता है ऐसे। ओके, अब इन सीटों के ऊपर, सॉरी, इन पौधों के ऊपर नीचे एक लेबल लगाया जाता है, उसके अंदर कई जानकारियाँ लिखी होती हैं, यानी पौधों को एकत्र करने की तिथि कि हमने आज का कौन सी तारीख को पौधे को एकत्रित किया है। ठीक है, नेक्स्ट है उसका स्थान कि ये वाला पौधा मैंने इस जगह से लिया है तो उस जगह का नाम लिखा जाता है। नेक्स्ट है पौधे का इंग्लिश नाम और उसका वैज्ञानिक नाम और एकत्र करने का वाले नाम। ओके, यानी जो भी हमने आज प्लांट हमें मिला है उसको एक लेमिनेशन करके उसके नीचे ये सारी जानकारी लिखी जाती है। और इन जिन सीटों को के ऊपर इन्हें सुखाया जाता है तो विश्वव्यापी मान्य वर्गीकरण प्रणाली के अनुसार व्यवस्थित रखते हैं। ये हो गया हर्बेरियम। मतलब इसका सीधा सा तात्पर्य यह है कि आ, हमें एक पौधा मिला है तो उसको हमने लेमिनेशन करके रख दिया है और उसके ऊपर नीचे जानकारी रखी है। ठीक है, नेक्स्ट है वनस्पति।
वनस्पति उद्यान में क्या होता है?
इसमें जीवित पौधों को रखा जाता है। उसमें तो हमने परिरक्षित करके रखा था, लेकिन इसमें क्या होता है, जीवित पौधों को रखा जाता है। अब इसके ऊपर भी वही जानकारी होती है, वैज्ञानिक नाम और कुल का नाम। इसके अंदर जीवित पौधों को रखा जाता है। ओके, और इसके ऊपर लेबल की जानकारी होती है, उसका वैज्ञानिक नाम और कुल का नाम।
ओके, और जो पौधे होते हैं उसकी स्पीसीज पहचान के लिए उगाई जाती है कि हमें नई नई स्पीसीज जाननी जाती हैं, जाननी है पौधों की, तो इसे नए नए उगाई जाती हैं। और जो इसके फेमस हैं हमारे पूरे वर्ल्ड में, इंडिया में, वो आपको नोट्स में मिल जाएंगे। ओके, अब संग्रहालय क्या होता है, हम देखते हैं मेडिकल कॉलेज में या फिर स्कूल में भी देखते हैं कि जो लैब्स बनी होती हैं बायोलॉजी के अलग से, और उसके अंदर जीवों को रखा जाता है और हड्डियाँ वगैरह कंकाल होते हैं कई जीवों के, उन्हें रखा जाता है। उसमें विभिन्न प्रकार के जीव होते हैं, जलीय जीव से लेकर रेंगने वाले जीव, उड़ने वाले जीव और सरीसृप, सारे जीवों को रखा जाता है। ठीक है, ये प्राय स्कूल व कॉलेजेस में होती हैं, स्कूल और मेडिकल, क्योंकि इनका है ना मेडिकल फील्ड में ज़्यादा, जैसे हम किसी भी पौधे वगैरह पे रिसर्च करते हैं या फिर कोई जानवर पे, तो वहाँ पे रखा जाता है। और वहाँ पे क्या होता है कि इन्हें ना एक वो कोई घोल होता है उसमें परिरक्षित करके रखा जाता है, वरना अगर हम ऐसे ही रखें तो वो धीरे धीरे सड़ने लग जाते हैं। जैसे हमारे पास ही कोई जीव है जिसकी मृत्यु हो चुकी है, वो हम वातावरण में उपस्थित विभिन्न जो घटक होते हैं वो उन्हें मिट्टी में मिला देते हैं। तब क्या होता है, उस लैब में उन्हें एक स्पेशल घोल होता है उसमें रखा जाता है, उन्हें परिरक्षित घोल के अंदर रखा जाता है ताकि वो सेफ रह सके। अब जो ये वीडियो है, हमने बायोलॉजी के जितने भी पार्ट्स किए हैं फर्स्ट चैप्टर के, तो वीडियो में तो आपको एकदम मतलब जैसे एक टॉपिक है संग्रहालय, तो उसको फुली आपको उसका एक्सप्लेनेशन मिलेगा, लेकिन नोट्स में, नोट्स में आपको इसका पूरा जो उसकी बारीकी से लिखा जाएगा जिसे हम इजीली लर्न कर सकते हैं। लेकिन जब हम नोट्स पढ़ते हैं उससे पहले जो हमारी जो ncert का चैप्टर है वो हमारे माइंड में क्लियर होना चाहिए कि वनस्पति उद्यान क्या होता है, संग्रहालय क्या होता है। उसके बाद ही जो रटने वाला सिस्टम है, जैसे वनस्पति उद्यान में जो फेमस हमारे वर्ल्ड में या फिर इंडिया में थे, अब उन्हें हमें जाके नोट्स में इजीली लर्न करना होगा। ओके, नेक्स्ट है प्राणी उपवन या फिर चिड़ियाघर। चिड़ियाघर और या फिर जूलॉजिकल पार्क। अब हम चिड़ियाघर को तो भली भांति जानते हैं कि जहाँ पर जीवित प्राणियों को रखा जाता है और उसे ही कहते हैं जूलॉजिकल पार्क या फिर चिड़ियाघर। चिड़ियाघर में जो भी प्राणी रखे जाते हैं वहाँ पे उनके भोजन की व्यवस्था होती है। ओके, और उन्हें मतलब ऐसे उनके घर जैसा फील करवाते हैं वहाँ पे कि जो भी व्यक्ति उनको देखने आए तो वो वहाँ पे आके उसका आनंद उठा सके।
इसमें आगे तो समझाने की वैसे ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम चिड़ियाघर को तो जानते हैं। फिफ्थ है कुंजी। जॉन द्वारा दी गई विधि पौधों और उनकी समानता और असमानता के आधार पर पहचानने में। किसके द्वारा दी गई विधि? जॉन द्वारा। कि जो पौधों और जंतु है उसके अंदर जो समानता और असमानता के आधार पर दी गई कि उसके अंदर क्या समानता है। एक हमारे पास पौधा है और एक हमारे पास जंतु है। अब इन दोनों को हम कंपेयर करेंगे कि इनके अंदर क्या समानता और क्या, क्या असमानता है, ठीक है। यानी इसमें विपर्यासी लक्षण जो प्राय युग्मों में होती है, जैसे हमने मेंडल वाले चैप्टर में पढ़ा था लास्ट क्लास में, विपर्यासी लक्षण यानी एक दूसरे के विपरीत जो लक्षण होते हैं, ओके। और जो इसका जो प्रत्येक है कुंजी का, वो मार्गदर्शन का कार्य करते हैं। यानी हमें एक में समानता मिली, एक में असमानता मिली, तो उससे हमें इस बात की नॉलेज होती है कि इसके अंदर क्या समानता है और क्या क्या असमानता है, ओके। और ये जो कुंजी है ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इससे काफ़ी सारे क्वेश्चन लास्ट ईयर भी आ चुके हैं, ठीक है। और जो प्रत्येक संवर्ग है उसके लिए अलग कुंजी होती है, जैसे जाति, वंश, कुल, गण, वर्ग, संघ, जगत, हमने ये सेवन पढ़े थे, तो इनके लिए सबके लिए अलग अलग कुंजी का उपयोग होता है या फिर उपयोग में लाई जाती है, ठीक है। और लास्ट पॉइंट है इसका, जो कुंजी है विपरीत विकल्पों को चुनने में दिखाती है। इसके परिणाम स्वरूप एक को मान्यता तथा दूसरे को अमान्यता मिलती है। जैसे मैंने आपको पिछले उदाहरण से बताया था कि कुंजी है, जैसे हमने एक पौधा लिया और एक जंतु लिया, अब इन दोनों के बीच क्या समानता है और क्या असमानता है, इसके बारे में कुंजी हमें बताती है, ठीक है। सो आज की वीडियो में हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्लास में हम इसका दूसरा चैप्टर करेंगे। और आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.